मटर पनीर की टेस्टी और फ्लेवरफुल रेसपी आपको बनानी है तो इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिए क्योंकि ना इसमें कोई क्रीम एड़िड है ना ही काजु का पेस्ट और ना ही हमने दही का इस्तमाल किया है इसमें बटर भी एड़ेड नहीं है और फिर भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है आप अपने घर के किसी भी मेनुकेजन पे इसे बना के सर्व कर सकते हैं ये सब को बहुत पसंद आएगी तो रैसी पे को पूरा जरूर देखेगा और पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेर करना बिल्कुल ना भूलें तो आएए देखते हैं ये कैसे बनता है मसाले के लिए हमें आठ से दसकली लसुन को पील कर लेना है दो मीडियम साइस का टमाटर ले लेंगे एक इंस्ट्रुक्रा अद्रक का चाड़ हरी लाइची और दो मीडियम साइस के प्यास को हम रफली चॉप कर लेंगे इस तरह से इसके साथ ही हमें मटर चाहिए तो यहाँ पर मैंने एक कप फ्रेस मटर लिया है अगर आप फ्रोजन मटर कर इस्तमाल कर रहे हैं तो उसे एस इस इस्तमाल कीजिए लेकिन अगर आप फ्रेस मटर ले रहे हैं तो उसे पांच मिनिट के लिए पानी में बॉयल कर लिजिए य इस पानी में हम पनीर को फ्राइप करने के बाद डालेंगे जिससे पाफी सौट बनते हैं अब फ्राइप करने के लिए एक पैन में आट करेंगे दो टेबल स्पून घी और जैसे हमारा घी मेल्ट हो जाएगा अची तरह से उसके बाद हम इसमें पनीय की पीसे से दाल देंग तो यहां पे सब को फ्लिफ कर लिया मैंने अच्छी तरह से और देख सकते हैं अब हलका सा गुलाबी हो गया है अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया इसके उपर तो पनीर अच्छी तरह से फ्लिफ हो चुका है तो अब इसे बाहर निकालेंगे जो हमने पानी तियार करके तो इस तरह से पनीर को फ्राय करने के बाद अगर आप उसे पानी में सोक करके रखते हैं तो वह काफी सॉप्ट बनते हैं तो यह टिप आप किसी भी पनीर की सबजी के लिए स्तमाल कर सकते हैं जिसमें आप पनीर को फ्राय करके आट करने वाले हैं तो यहां पे थोड़ा स और इसे हमें तब तक भूना है जब तक कि प्यास हलका सा गुलावी ना हो जाए थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा तो बीच-बीच में चलाते हुए इसे मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे तो लगकर दो से तीन मिनट के बाद ही आप देखेंगे कि प्यास करण गुलावी हो गया है और तोड़ा सा वो सॉफ्ट हो गया है इसे स्टेज पेस में हम टमाटर एट कर देंगे और इसे भी हमें तब तक पकाना है जब तक कि टमाटर पूरी तरह से मैश ना हो जाए आप चाहें तो इसे कवर करते हुए पका सकते हैं जल्दी पक जाएगा और दूसरा टिप यह है कि आप इसमें हलका से नमक आट कर दीजिए तब भी यह जल्दी से सॉफ्ट हो जाते है तो इस तरह से जब टेक्शर आ जाए पूरी तरह से देखें टमाटर सॉफ्ट हो चुका है जब हम मैश कर रहे हैं तो अच्छी तरह से मैश हो रहा है तो यह तो अब क्यास का फ्लेम आफ कर देंगे इससे पहले हम इसमें आट करेंगे एक चोटी चम्मस जीरा और जब यह ठंडा हो जाए तब इसका एक मसाला पेस्ट बनागे में तयार कर लेना है अब हम ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं इसके लिए कड़ाई में मैंने दो तेल जैसे गरम हो जाए इसमें आट करेंगे दो चोटी चम्मस जीरा और इससे बुनने देंगे जीरा भुनने के बाद अब इसमें आट करेंगे 5-6 कली लसून को फाइनली चॉप करके इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है सब जी में साथ ही यहाँ पे मैंने दो सुखी लाल मिर्च पे आट कर दी है लसून भलका गोल्डेन ब्राउन हो जाए तब हम इसमें मसाला पेस्ट आट कर देंगे जो हमने पहले से पीस के रखा था अब इसे अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेते हैं उसके बाद हम इसमें सारे सुखे मसाले डालेंगे तो सबसे पहले इसमें एट करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पॉर्डर दो छोटी चमच इससे कलर बहुत अच्छा हैगा एट करेंगे स्वात के नुसार नमक यहाँ पे मैंने एक चोटी चमच एट किये आज़े चोटी चमच हल्दी पॉर्डर एट करेंगे और यहाँ पे दो टेबल स्पून हमें धनिया पॉर्डर एट करना है इस मसालों के अलावा इसमें और कोई भी मसाला नहीं जाएगा जब आप यह सबची बनाएंगे तब आप यकीन नहीं करेंगे कि यह इतना ज्यादा फ्लेवरफुल बनता है तो अब मसाले के साथ इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे एक बार और यहाँ पे गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखिए अब इसे हम कवर कर देते हैं लगबख साथ से आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पे ताकि मसाली का जो कच्छा फ्लेवर है वो थोड़ा सा खतम हो जाए उसक बाद हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे तो यहाँ पे लगबख 8 मिनट के बाद मैंने कवर अटाया है आप देख सकते हैं थोड़ा से ड्राइ हुआ है लेकिन अभी ये पूरी तरह से त्यार नहीं है अब इसे बीच-बीच में चलाते हुए अच्छी तरह से भूनेंगे ये मसाला थोड़ा से अच्छी डगता है और ये देखिए इसका टेक्शर कितना स्मूथ है और कलर भी काफी ब्राइट हो गया है इस स्टेज पर हम इसमें मटर के दाने आड़ कर देंगे और इसके साथ इसे लगबख 2 मिनट तक और भूनेंगे को मसाले के साथ भूनते हुए लगबख 2 मिनट हो गया है उसके बाद हम इसमें पानी एड़ करेंगे तो इसकी ग्रेवी थोड़ी से गाड़ी बनती है तो एक का पानी एड़ कीजिए और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे तो यहाँ पे आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं काफी गाड़ी है यह तो मिलाने के बाद जैसे इसमें हलका सा बॉयल आजाएगा हम इसमें पानी में सोक करके रखा था तो पानी एड़ नहीं करना है पानी को आप निकाल के फेक दीजे और पानी के पीसे को इस तरह से स्टी बनती है तो ज़रूर ट्राइक कीजेगा आपको यह बहुत अच्छी लगेगी मिलाने के बाद लगबख चार से पांच मिनट के लिए मैंने और कवर किया जैसे ही तेल लूप बढ़ा गया और यहाँ पे आप इसका टेक्षर देखिए बहुत अच्छी तरह से ग्रे के लिए भी इसे बना के सर्व कर सकते हैं दो रैसीपी को जरू ट्राइक कीजेगा अगर अच्छी लगे तो प्लीस लाइक और शेयर करना बिल्कल ना भूले मेरे चैनल पर पहली वारा आए है तो इसे सबस्क्राइब करना बिल्कूल ना भूलिएगा रैसीपी का लिस्त आपको description box मिल जाएगा तब तक के लिए stay healthy stay blessed and thank you for watching